हेलो फ्रेंज चलिए मैं आपको फिर से एक और नए डिजान का डॉर्मेंट बनाना बताती हूं जिसके लिए यहां पर मैंने दो कलल सौरी तीन कलल लिया हुए है यह देखिए मैंने यह यलो कलल लिया हुआ है और यह मैंने हलका रेड लिया हुआ है और यह देखिए यह पिंक लिया हुआ है इसी से मैं आपको बहुत ही प्यारा सा डॉर्मेंट बताऊंगी जो बनाने में बिल्कुल आसान है जिसे आप पुरानी चुन्नी और साड़ी से भी बना सकते हैं मैं बूल में बता रही हूँ और यह मैंने नौ नंबर्स लाई ली हुई है इसी से मैं सभी डॉर्मेट को बनाती हूँ नौ नंबर्स लाई से ही तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज जरूर लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं हमारा डॉर्मेट आपको कैसा लगा तो चलिए हम बनाना इस्टार्ट करते हैं एक नए का दोर मैं कि पहले मैं यहां पे फंदे 2021 मीड देखिए इस तरह से येल्लो कलर से हम फंदे डालेंगे आप खोई बीकलर से फंदे डाल सकते हैं ему कमैरे पसंद का इस चनृलर आप लगा सकते हैं तो यहां पर मैं है इस तरह से फंदे डालोंगी cały 26 मुझ़े डाल लेने हैं इस तरह से मैं यहांपर नाल Pope इसके बात दिखाती ऊंप देख्य फ्रेंस मेने यहां पर चाहिए खुर्प हय दो है आपको इतना बड़ा है अपने तो से हाफ से यासमें अनि तरह सकते हैं हम सबसे पहले एक सलाई इसी तरह से उतारेंगे किम्प्लियट करूंगी बहुती इजी है और बहुती सिंपल है ये और बिल्कुल नयर रजाइन है टो लिजे पॢ़र और इपने दोस्तों के साद शेर करें ये देखिए इस तरह से तो पहली शलाई को मैं इस तरह से बना के यह देखिए कम्प्लेट कर लेती हूं तो यहां पर हम पहली सलाई को बना चुके है यह देखिए यहां पर मैं एक सलाई बना चुकी हूं इसके बाद हम उल्टी सलाई पर हैं तो उल्टी सलाई पर हमने इसमें फरी वाला डिजाइन बनाना है तो देखिए किस तरह से हम बनाएंगे ल्टी तरब से हम डेसाइन को शुरुवार्ट करेंगे तो यहां पर एक लेखिए हमने धाग हम लिया है 여 अंश्य को खाली 2 लाईवं में डाले लेंगे इस तरह से यहां पर हमने एक प्म्राओं सीधा प्म्राओं सीधा फंदा मैंने एक बना लिया है यह देखिए पिंग कलर से एक फंदा येल्लो कलर से और एक फंदा पिंग कलर से एक फंदा येल्लो कलर से इस तरह से हम इसको बनाएंगे तो देखे हम आपको बताते हैं किस तरह से हमने इसको बनाते हुए जाना है जैसे कि मैंने अब ये यलो बना लिया तो मैं इसको इस तरह से पकड़ लूँगी और ये मुझे पिंक बनाना है फिर इसको हम इस तरह से पकड़ेंगे ताकि हाँ पर डिजाइन हमारा फिनिसिंग आचुक है यह इस तरह से पूरी छलाइक को हम इसी तरह से बना केक मिः एक फणद और एक फंदा यल्लो तरह से इसको मैं बनाओंगी यह देखिए और हम उल्टी तरफ से यह देखिए सीधा करके इस तरह से फंदा बना रहे हैं यह देखिए इसको हम बना लेते हैं पूरी शलाई को इसी तरह से इसके बाद सीधी शलाई पे आपको फिर से दिखाते हैं तो देखे फ्रेंच मैंने उल्टी तरफ से बना लिया है डिजाइन को अब हम है सीधी तरफ यह हमारा सीधी तरफ है इस तरह से अब हमने क्या करना है सीधी तरफ में हमने जो फंदा जैसा है उसी कलर से हम बनाएंगे तो देखे यहां पर पहला फंदा हमारा यलो का है तो हम इसको यलो से बनाएंगे यह देखिए इस तरह से अब दूसरा फंदा हमारा पिंक का है तो हम यलो को इस तरह से पकड़ेंगे और हमने। पिंक से बनाना है। धागे को पगड़ते हुए जो फंदा जैसा है, चीधी कलर करेंगे पूरी शलाई को ये देख़े करें कि इस तरह से तो का इसको मैं बना लेती हुय उस CG सलाई को तो देख़े हमारा ये डिजाईन चोटी की तरह आ गया है अब हम है यह ते थे तरफ तो ऊढ़्टी तरफ से हमने पूरी शलाई को पूरी शलाई को येलो से बनाना है ये रेखिए अब यहां पर मैं पूरी शलाई उल्टी येलो से बनाकर कम्प्लिट कर लेती हूं ये रेखिए इसके बाद मैं आपको दिखाती हूं किस तरह से हमने इसको बनाना है तो यहां पर ये रेखिए हमारा ये डिजाइन बन चुक हाई जे चलिए हम पूरिज राई को दि से यल्व से बना रहे हैं कि तो पूरीज लाई मैंने यहां पर येलो से बना ना के कंपलेट कर ली यह कि यह मेरा उल्टी तरफ है और यह हमारा सी तरफ है तो देखिए अब हमने क्या करना है अब हम यलो से ही बनाते हुए जाएंगे और हर बार लास्ट का एक एक फंदा दौनों तरफ से छोड़ते हुए जाएंगे तो यहां पर मैंने यह डिजाइन बना लिया है इसके बाद हम दौनों तरफ से छोड़ते हुए फंदे तक आएंगे, दोनों साइड से हमने एक एक फंदा छोड़ना है, यह रेखिए, प्लाष्ट का एक फंदा छोड़ेंगे, यह रेखिए इस तरह से, तो यहाँ पर मैं लाष्ट का एक फंदा छोड़ दी हूँ, इसके बाद हम यहीं से वापिस हो जाएंगे, हम जब इस साइड आएंगे तो यहाँ पर हमने एक फंदा छोड़ना है फिर हम दूसरी तरफ आएंगे तो दूसरा फंदा छोड़ना है फिर हम तीसरी तरफ आएंगे तो यहाँ पर एक फंदा दोनों साइड से मुझे एक एक फंदा ही छोड़ना है और हमें बीच तक आ जा तो चलिए हम इसको इसी तरह से जब हम दोनों साइट से फंदे छोड़ के बीच तक आ जाते इसके बाद मैं आपको फिर से दिखाती हूं तो देखी फ्रेंज मैंने यहाँ पर दोनों साइड से फंदे छोड़के बीच तक मैं आ गई हूँ और दोनों तरप मैंने 13-13 फंदे छोड़ लिए हैं यह देखिए इस तरह से मैं सीधी तरफ हूँ इसके बाद हमने देखिए हर सलाई पर एक एक फंदा छोड़ा है दोनों पेह कि शाया पर दीज तरफिश्य सागवर हैं। इसके बाद घम यहीं से वापिश हो जाते हैं यह देखिए तो एक साइड में 24 पंदे कर लेती हूं यह देखिए तेरा 14 फंदे इस साइड हो गए हैं और इस साइड मेरे 12 फंदे रह गए हैं तो 12 फंदों मैं यहाँ पर यह देखिए दूसरा कलर लगा हूँ यह देखिए इस तरह से कि दूसरी साइड मेरे यहां पर कि दो कि ती चार कि पांच च्छे कि साथ आठ नो दस ग्यारा कि बारा यह देखिए दौनों तरप तेरा तेरा फंदे थे तो इस साइड मैंने 14 फंदे कर लिया और 12 फंदें दूसरी साइड यह रैड कलर लगा दिया है अब यह देखि यमेने विल्टी शाइट से लगा दिया है अब हमने किस तरह से यहां पे यह देखिए सलाई पे लपेटे हुआ्षियों सलाएँ उप्राइब टिए इस तरह सेत भूण आते हुए यहां पर हमने संधत दॉयरे और जैसा भी संधत को ठीक आतुरम या दिया है और लाश्ट का में एक फंदा बिगर्वना छोड़ दूंगी यहां पे भी कि बारा फंदे हैं यह हमारे पास कि यह रेखिए तो यहां पर हमने लाश्ट में एक फंदा छोड़ दिया है यहीं से हम फिर से वाफिस हो जाएंगे लाश्ट का एक फंदा छोड़ दिया है उल्टी शाइड को इस तरह से बना लेंगे तो यहां पर उल्टी शाइड हमने बना ली है जो बड़ा हुआ फंदा इसको भी हम इसी तरह से बना लेंगे अब यह देखिए यहां पर एक फंदा बढ़ा है फिर से हम यहां पर सलाई पर लपेटते हुए दूसरा फंदा बढ़ा लेंगे यह देखिए इस तरह से और लास्ट का हम फिर से एक फंदा छोड़ेंगे तो इसी तरह से मैं यहाँ पर 12 फंदे थे मेरे पास 6 फंदे मैं छोड़ दूँगी इसी तरह से लास्ट के एक एक फंदा करके 6 फंदे मैं छोड़ूँगी तो देखें यहाँ पर मैं दो फंदे छोड़ चुकी हूँ और यहीं से मैं वापिस हो जाती हूँ तो यहाँ पर मैं यह देखी छे फंदे बढ़ा लेती हूँ और छे फंदे में लाश्ट के एक ही करके छोड़ देती हूँ इसके बाद मैं आपको फिर से दिखाती हूँ तो देखे फ्रेंस मैंने यहाँ पर एक ही करके देखे 6 फंदे मैंने छोड़ लिये हैं यह देखे 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 6 फंदे ही मैंने यहाँ आगे की तरफ बढ़ा लिये हैं और मैं यही से मैं वापिस हो जाती हूँ अभी हमने 12 फंदे रखेते हैं यहाँ पर 6 फंदे भी बाकी हैं हमारे तो मैं 6 फंदे बढ़ा लिये हूँ यह देखे इस तरह से उल्टी शलाई को बना लेते हैं 6 फंदे छोड़ दिये हैं एक एक करके और 6 फंदे ही हमने बढ़ा लिये हैं यह देखे अब हमने 6 फंदे किस तरह से छोड़ने हैं अभी 6 फंदे और बाकी छोड़ने तो 6 फंदों को मैं घटाते हुए अब 6 फंदे फिर से छोड़ूँगी तो यहाँ पर 6 फंदे छोड़ चुके हैं तो ये देखिए इस तरह से एक फंदा मैंने कम कर दिया है और लास्ट का फिर से मैं एक फंदा छोड़ूँगी छे फंदों को मैं छे फंदे घटाते हुए छोड़ूँगी जो मैंने बढ़ाते हुए छेपंदे छोड़े हैं यह देखिए फिर से मैंने साथ मां फंदा छोड़ दिया यहीं से मैं वापिस हो जाऊंगी यहां पर यह डिजाइन हमारा दिल जैसी सेफ में बन जाएगा तो देखिए यहां पर हम अब दूसरा फंदा घटा देते हैं इस तरह से यह देखिए जिस तरह से बढ़ाएं उसी तरह हम कम कर रहे हैं और लाश्ट के हम एक एक फंदा फिर से छोड़ते हुए जा रहे हैं तो यहां पर इसी तरह से यह मेरे 12 फंदे छूट जाएंगे तो देखिए मैंने 8 फंदा भी छोड़ दिया है इसी तरह से मैं 12 फंदे छोड़ लूँगी यह सभी और यहां के 6 फंदे मैं घटा दूँगी तो चलिए इसको इसी तरह से बनाके कंप्लिट करते फिर दिखाते हैं यहां पर हमारा अभी एक फंदा भाकी है घटाना तो देखिए यहां पर हमने 2,4,6,8,10,12 12 फंदे मैंने छोड़ लिए हैं अभी एक फंदा भाकी है तो देखिए यहां पर इस तरह से यह हमारी पत्ती बन गई है अब यह देखिए यहां हम दूसरा फंदा हम छटा फंदा इस तरह से घटा रहे हैं यह देखिए तो सारे फंदे घट चुके हैं और 12 ही फंदे हमारे चुटि गए हैं अब हम एक फंदे को घटाते हुए पूरी सलाई को इस तरह से बना लेंगे, यहाँ पर 12 फंदे बाकी है, 6 फंदे में पूरे घटाती हूँ, तो यहाँ पर एक सलाई, पूरा हम बना रहे हैं, जो फंदे हम एक एक करके छोड़े हैं, सबी को हम इस तरह से बना रहे हैं, यह यह देखिए इस तरह से, इसके बाद हम यहीं से वापिस हो जाएंगे, और उल्टी शलाई को हम इसको भी इसी तरह से बना के कंप्लिट कर लेते हैं, दागे को हम यल्लो को इस तरह से ले लिए हैं, यहाँ पर कोई गैप नहीं आए, तो देखिए फ्रेंस मैंने उल्टी शलाई भी बना ली है, फंदर चोड़ने के बाद मैंने पूरी शलाई को बना लिया है, इसके बाद हम अब यही पत्ती दूसरी भी हैं, आपर इसी तरह से बनाएंगे, यह देखिए, सैम उसी तरह से जिस तरह से मैंने यह बनाई है, उसी तरह से हम बनाएंगे दूसरी पत्ती भी, तो देखिए फंदा हमने सलाई के उपर चड़ा लिया है, और लाश्ट का हम फिर से एक फंदा छोड़ेंगे, इसी तरह से हम 6 फंदे फंदा बढाते हुए छोड़ेंगे, और 6 फंदे हम फंदा 6 फंदों को घटाते हुए इस तरह से हमने 12 फंदे एक ही करक著 ठोड़ेने अ यह देखे फिर से मैं दूसरी पति इससे हम उसी तरह से बनाऊं गी यह देखे और यहीं से हम वापिस हो जाते हैं तो चलिए हम hela दूसरी पति भी इस तरह से फिर से छोड़ूंगी यानि कि मेरे 12 फंदे छुड़ जाएंगे यह देखे मैं यहीं से वापिस हो जाती हूँ सेम उसी तरह से बना रहे हैं जो हमने आपको यह दूसरी बाली पत्ती बताई थी तो यहाँ पर मैंने 6 फंदे बढ़ा लिये हैं और 6 ही फंदे एक एक करके छोड़ दिये हैं यहाँ पर देखिए इस तरह से एक एक फंदा छोड़ा हुआ है यह 6 फंदे अब यह देखिए मैं यहाँ से घटाना शुरू फिर से कर रही हूँ तो यहां पर 6 फंदे हम घटाएंगे और लाश्ट के एक एक करके फिर से 6 फंदे छोड़ देंगे तो यानि कि 12 फंदों को छोड़ देंगे हम उसी तरह से यह देखिए यह देखिए 7 फंदा मैंने छोड़ दिया इसी तरह से मैं 5 फंदे और छोड़ूंगी इसके बाद आपको फिर से दिखाऊंगी ये देखिए अब घटा लेते हैं 6 फंदे और 6 फंदे छोड़ देते हैं फिर दिखाते हैं तो देखिए हमारा 12 फंदे छोड़ लिए इसी तरह से अब यह दोनों पत्ती हमारी पर बनके этой इस तरह से और यह दिल जैसे सेप में आ गई है यह देखिए इस तरह से अब हमने क्या करना है सारे फंदे छोड़ने के बाद हम यह देखे पूरी सलाई को इस तरह से बना लेंगे बारे फंदों को इस तरह से इने यहां पर बना लेंगे इस तरह से तो यहां पर 12 फंदे हम यह रेखिए बना लिए है यह रेखिए इस तरह से 12 फंदे में बना लिए हूँ और दोनों पत्तियां हमारी बनके कम्प्लिट है इसके बाद हम यहीं से वापिस हो जाएंगे और यहां पर हमने 12 फंदों में यह यलो कलर लगा दे रहा है इस तरह से यह रेखिए, चोदा फंदे यह हैं यलो कलर के, अब हमने यहां से इन में यलो कलर लगा देना है बारे फंदों में इस तरह से, और एक सलाई यहां पर बना लेंगे, जिस तरह से हमने शुरूबात की थी, उसी तरह से हमारा यह आ गया है, और यहां पर एक पत्ती हमारी बनक यह देखिए इस तरह से अब हम पूरी सलाई को यहां तक 26 पंदों को सभी को हम बना लेंगे इस तरह से पूरी सलाई को तो चलिए हम पूरी सलाई को येलो से बना के कंप्लिट कर लेते हैं इसके बाद दिखाते हैं कि फ्रेंस मैं यहां पर पूरी सलाई को बना चुकी हूं ये देखिए जिस तरह से मैंने शुरुवात में एक सलाई बना ली थी उसी तरह से यहां पर व동हल से लिखात पर दालेंगे इसी तरह से हमने पूरा नोमेट कंप्लिट कर ना है आपको जितना बड़ा चाहिए आप अपने हिसाब से बना सकते हैं इसी तरह से मैं इसको बनाऊंगी अब यह देखे फिर से मैं यही वाला यहाँ पर यह वाला डिजाइन बना लेती हूं अब फिर से हम यह वाला डिजाइन बनाने के बाद फिर से हम इसी तरह से फंदे छोड़ेंगे दोनों तरफ और यहां बीच में आ जाएंगे इसके बाद फिर से यही डिजाइन बनाना है इसी तरह से इसको बनाके कंप्लिट कर लेते हैं इस तरह से हम पूरा डौरमेट कंप्लिट करेंगे तो मैं इसी तरह से बनाके पूरा डौमेट कंप्लिट कर लेती हूं इसके बाद आपको फिरसे दिखाती हूं ये देखे तो देखी friends मैंने यहां पर पूरा डोर्मेट complete कर लिया है अपना ये देखी इस तरह से और मैंने इसमें ये 6 कली बना के complete कर ली हैं ये देखी और ये काफी सुंदर बन गया है बहुती सुंदर लग रहा है बनाने में बिल्कुल आसान है ये हमने 26 फंदों में 6 कलियां जाते तो आप इसे 8 कली का या 12 कली का आप इसे बना सकते हैं और किसी भी तरह से इसको यूज कर सकते हैं यह बनाने में बिल्कुल आसान है और बहुत ही सुन्दर लग रहा है वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज जरूर लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके जरूर झाहे हैंśl लगे लगे प्रीजे करें जरूराएटा और एक भूर लरš बस्ट वारे येूज जरूरा जर खावीजे जरूराएटा तो आसे झारें जरूराएटा क्रवका ये इसे दूरांते हैं ये येरूर ध्नाने में सकते हैं भीजह हैं जर मेंähänरमियों खाफे की बनान